हेलो स्टूडेंट्स आज हम लोग, वो मैंने असाइनमेंट दिया था मैक्सिमम लोगों ने तो नहीं किया था, बस एक ऋतिक ने किया था, ठीक है। आई होप कि आप लोगों को प्रॉब्लम रहा होगा तभी आप लोगों ने नहीं किया है, ठीक है। आज मैं वही सारे असाइनमेंट्स को पहले डिस्कस करूँगा, उसके बाद मैं एक शायद लास्ट फ्लिप फ्लॉप बच रहा है डी फ्लिप फ्लॉप शायद बच रहा है डीले फ्लिप फ्लॉप ठीक है, उसको बता दूँगा, ठीक है। ये देखो टोटल मैं पाँच क्वेश्चन बता रहा हूँ कॉम्बिनेशन सर्किट का, और मुझे नहीं लगता इससे ज़्यादा टफ आएगा आपके एग्जाम में तो कोशिश करना इसको एकदम बार बार अच्छे तरीके से देख लेना कि हर एक बार प्रोसेस क्या हो रहा है, ठीक है, ताकि आपको दिक्कत ना हो। इसके बाद मैं फिर कुछ क्वेश्चंस दूँगा और बताऊँगा, ठीक है। और डी फ्लिप फ्लॉप के बाद मोस्टली जो आपका क्लास होगा वो मैं प्रेजेंटेशन दूँगा, मतलब इन द सेंस जो भी हमारे टॉपिक्स हैं उस पर मैं प्रेजेंटेशन बना दूँगा और वो यूट्यूब पे मतलब इस चैनल के थ्रू डाल दूँगा, ठीक है। तो चलो अब मैं देखता हूँ, मतलब बताता हूँ कौन कौन सा क्वेश्चन था और उसको कैसे आपको डील करना था। और सारा हर एक वीडियो में एक ही क्वेश्चन डील करूँगा क्योंकि ज़्यादा लेंथ मैं नहीं करना चाहता वीडियो का, ठीक है। और मेरे पास भी उतना मेमोरी होता नहीं है, तो ध्यान से देखना। आ, जैसे आ, आप लोग का पहला क्वेश्चन असाइनमेंट में पहला क्वेश्चन था ये, ठीक है, ध्यान से देखो, आ, ऐसा कुछ था, ठीक है। देखो ये सर्किट था। अब देखो सारे क्वेश्चंस में एक एक ही चीज कॉमन था, तुमको क्या निकालना रहता था, इसका वैल्यू, कि ये क्या वैल्यू है, ठीक है। तो देखो अब पहले सबसे पहले जब भी ऐसा क्वेश्चन रहे ना तो तुमको गेट आइडेंटिफाई करना है कि हमारे पास गेट कौन कौन से हैं। तो देखो गेट तुम्हारे पास कौन सा है, एक तो और गेट है, दूसरा क्या है, ये नॉट गेट है, ठीक है, छोटा सा है ये, ये नॉट गेट है, ठीक है। ये कौन सा गेट है, और गेट है, और ये कौन सा गेट है, एंड गेट है। पहला काम यही करना है, ठीक है। अब देखो जैसे ये गेट्स पता चल गया तो तुम लोगों को ये पता होगा, ये पहला वीडियो है तब मैं इतना बेसिक से बता रहा हूँ, हालाँकि ये चीज़ तुम लोगों को पता है। अब देखो मान लो ये नॉट गेट है, ये अगर यहाँ पे ए इनपुट जा रहा है तो आउटपुट इसका क्या आएगा, ए बार, ठीक है। अगर और रहता है तो जितने भी इनपुट्स होते हैं उसका क्या हो जाता है, समेशन हो जाता है, मतलब ए प्लस बी हो जाता है। अगर एंड रहता है तो वो क्या हो जाता है, जितने भी इनपुट्स रहते हैं उसका क्या हो जाता है, मल्टीप्लिकेशन हो जाता है। ये चीज़ तो पता है ना। तो कहने का मतलब तो देखो ध्यान से देखना, यहाँ पे देखो अब ये चीज़ पता चल गया तो अब ये नॉट है तो ऑब्वियसली बात है यहाँ पे जो इसके इनपुट आ रहा होगा, इधर जाके वो इन्वर्ट हो गया होगा, ठीक है? अब ये और है तो इन दोनों इनपुट्स का सम आया होगा यहाँ पे, और ये एंड गेट है तो इन तीनों का क्या आया होगा, यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन आया होगा। यही आपको देखना था, ठीक है? बस हो गया, अब कुछ है नहीं इस क्वेश्चन में। तो देखो, जैसे अब इसमें कौन कौन सा इनपुट जा रहा है, एक इनपुट ए गया यहाँ पे, ठीक है? दूसरा इनपुट क्या गया है, ए बार गया है, क्लियर है? मैं एक बार फिर से यहाँ पे फिगर बना देता हूँ और इस बार बड़ा बनाता हूँ, ठीक है, ताकि मुझे समझाने में आसानी हो, ठीक है। ये रह गया, ये ए है, ये नॉट गेट है, ठीक है, यहाँ पे बी और यहाँ पे ये सी, ठीक है, और एक इनपुट यहाँ से क्या है, ठीक है। चलो अब देखो, एक सेकेंड पेन चेंज कर लेने दो मुझे। देखो ध्यान से, कुछ नहीं करना है, हर एक गेट्स पे तुमको देखना है कि उस पे इनपुट क्या आ रहा है, उसके कारण आउटपुट क्या आएगा। तो मैंने ये बता ही दिया, ये है। अब देखो पहले पहला अब इधर से स्टार्ट करो तो सबसे पहले तुम्हारे पास कौन सा गेट है, ये, ठीक है। अब देखो इसके इधर यहाँ पे क्या इनपुट है, तो ये किससे कनेक्टेड है, ए से, तो ऑब्वियसली बात है यहाँ पे ए रहा होगा, तो यहाँ पे क्या आउटपुट आ रहा होगा, ए बार, क्योंकि यहाँ पे देखो नॉट गेट है तो ए का आउटपुट क्या आता है, ए बार। क्लियर है। अच्छा, इसके दूसरे टर्मिनल पे, इस वाले टर्मिनल पे क्या इनपुट जा रहा है, ए, ठीक है। यहाँ तक तो क्लियर हो गया। अब ध्यान से देखो, अब इसके बाद ये कौन सा गेट है, और गेट है। और गेट का आउटपुट क्या होता है, दोनों का सम हो जाता है, मतलब ए और बी अगर इनपुट है तो उसका आउटपुट क्या हो जाएगा, ए प्लस बी। तो यहाँ पे देखो इनपुट्स क्या क्या है, ए और ए बार, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इन दोनों का सम हो जाएगा, तो मतलब यहाँ पे क्या आएगा आपका, ए प्लस ए बार। और ये मैंने बता रखा है तुम लोगों को, इसका वैल्यू क्या होता है, वन, ठीक है ना, ठीक है। तो कहने का मतलब इस वाले टर्मिनल पे क्या इनपुट जा रहा है, वन, ठीक है, दिख रहा है ना, हाँ दिख रहा होगा, ठीक है, वन जा रहा है। क्लियर है यहाँ तक? ये चीज मैंने पीछे लिखा रखा है आप लोगों को, पीछे नोट्स में बताया हुआ है, ठीक है, वन। अब देखो बाकी के टर्मिनल्स पे क्या क्या इनपुट जा रहा है, तो एक तो ए जा रहा है, दूसरा क्या जा रहा है, बी जा रहा है, तीसरा जा रहा है सी। तो यहाँ पे आउटपुट आपका क्या हो जाएगा, अब देखो आउटपुट यहाँ पे क्या हो जाएगा, सिंपली अब एंड गेट होता है तो उसका आउटपुट क्या होता है, तीनों का समेशन हो जाता है ना, तो वही समेशन हो जाएगा ए बी सी, यानी कि ए बी सी, ठीक है, और एक तुम्हारे क्या है, वन। क्लियर है? तो कहने का मतलब अब अच्छा, अब एक बात बताओ, कोई भी वैल्यू हो डिजिटल वैल्यू हो, उसमें अगर वन से मल्टीप्लाई होता है तो उसका फाइनल वैल्यू क्या हो जाता है? ए ही रह जाता है ना? तो उसी तरीके से यहाँ पे देखो y का अगर ए बी सी को तीनों से हम ए वन से मल्टीप्लाई कर दे तो आउटपुट क्या हो जाएगा? I B C A B C ठीक है? यही क्या हो जाएगा आपका आंसर ठीक है? बस यही करना था। इसमें I think सबको समझ आया होगा, ठीक है? अगर नहीं आया है तो एक बार फिर से रिवाइज कर लेना। देखो, मैंने तुम लोग को वेरी फ़र्स्ट क्लास से बोला हुआ है कि डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स बहुत थोड़ा कंफ्यूजन सब्जेक्ट है, ठीक है? मतलब है बहुत ईजी ठीक है? अगर आप देखोगे, अब देखो इसमें कुछ था नहीं, था बहुत ईजी लेकिन जस्ट अगर आप रिवाइज नहीं करोगे तो आपका मतलब ये जो सबसे इजी पोर्शन है वो टफ हो जाएगा, ठीक है? तो अब तक आपके पास वीडियोस हैं, अब मैं देखता हूँ मतलब वीडियोस भी तुम लोग शायद ढंग से देखते भी नहीं हो, ठीक है? अभी तक बस ऋतिक का ही एक रिस्पॉन्स अच्छा आया है, ठीक है? वो थोड़ा मतलब दिख रहा है उसका कि हाँ वो कुछ कर रहा है, ठीक है? अदरवाइज़ तुम लोगों में से बहुत कम लोगों ने ही ट्राई किया हुआ है, ठीक है? तो जितने भी वीडियोज़ हैं उसको जब भी, जैसे अब देखो फ्राइडे सैटरडे को दो, दो क्लास होता है तो पूरा दिन इसको डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए दे दो, ठीक है? क्योंकि वीक में दो दिन दोगे तभी तो कुछ होगा, ठीक है? और जितने भी वीडियोस हैं उसको बार बार देखा करो, बार बार देखा करो, मतलब इतनी बार देखा करो कि उसको मतलब एक तरीके से याद हो जाए, फिर एग्जाम में जैसे ही आए तो वो चीज़ कर दो, ठीक है? ये पहला क्वेश्चन था, अभी पाँच चार चार क्वेश्चन का वीडियो और आएगा, ठीक है? Thank you, इसको भी अच्छे से देख लेना, ठीक है? Thank you.